तो ये है हमारे पास poco f5 का एक लेटेस्ट अपडेटेड रोम जो कि axion 1.5 है और इसमें काफ़ी कुछ डिफरेंट लुक देखने को मिलता है। सेटिंग सब कुछ यहाँ पे कस्टमाइज़ किया गया, थोड़ा डिफरेंट लुक के साथ नज़र आया मुझे और देखने में काफ़ी अच्छा लगा है। तो आज के वीडियो में इसी बारे में बात करने वाला है कि इस रोम में क्या कुछ देखने को मिलता है, कैसे देखने को मिलता है और इसे यूज़ करना चाहिए नहीं, कुछ कमियाँ हैं या नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करना ताकि आपको सारी जानकारी यहाँ पे जो मिल सके। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। आपको ये दोनों वॉलपेपर चाहिए तो इसके डाउनलोड लिंक के साथ मैं ऐड कर दूंगा, आप वहां से निकाल के यूज कर पाओगे, दिक्कत नहीं आएगी। और अभी मैंने जस्ट 2-3 दिन पहले एक Premium चैनल स्टार्ट किया है जिसके बारे में आप चेक कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर उसमें जो कुछ भी मैं प्रोवाइड करूँ आपको पसंद आता है तो आप ज्वाइन कर लेना, बिल्कुल ही लो कॉस्ट है, मंथली सब्सक्रिप्शन के टाइप का है, जो कि I hope कि आपको अच्छा लगने वाला है। बट मर्जी आपकी होगी, ज्वाइन करना है नहीं करना देख लेना, एक बार चेक जरूर कर लेना, शायद आपको कुछ काम की चीज़ें मिल जाए। ठीक है, यहाँ पे हम रोम की बात करते हैं तो अबाउट में आपको देखने को मिलता है यहाँ पे 1.5 इसका लेटेस्ट अपडेट है, poco f5 के लिए अवेलेबल है। यहाँ पे आपका मेंटेनर का नेम देखने को आपको मिल जाएगा। साथ साथ यहाँ पे अगर हम बात करें बाकी चीज़ों की तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है नाइटली कम्युनिटी अपडेट है ये, 1 जून का सिक्योरिटी पैच, 1 मई का आपको वेंडर देखने को मिलेगा। यहाँ पे डिफरेंट कर्नल है, 11 जून का बिल्ड आपको देखने को मिल जाता है। साथ साथ बैक की ओर चलते हैं तो यहाँ पे स्पेशल फीचर्स है और बाकी यहाँ पे अलग अलग चीज़ें देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देखोगे कि सिस्टम के अंदर आपको जेस्चर्स देखने को मिलता है, जहाँ पे डबल टैप प्रेस का ऑप्शन है, जहाँ पे इनमें से कोई भी एक चीज़ आप सेट कर सकते हो। पॉकेट मोड है, ट्रिपल फिंगर पे आपको क्या रखना है, कई सारे शॉर्टकट्स आपको मिल जाते हैं। सेक जेस्चर्स पे आपको रखना है या नहीं, ये समटाइम इरिटेट करता है तो इसे आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हो कितने जल्दी है कि एक्शन करना चाहिए, तो उसके बाद एक काम आएगा। अगर आप लो रखते हो तो बार बार ये एक्शन देते रहेगा और आपका दिमाग ख़राब करते रहेगा। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है मोनेट, जो कि मोनेट के बारे में आपको पता ही है, इसमें से मैंने ये वाला यूज कर रखा है जिसकी वजह से थोड़ा डिफरेंट सा लुक आपको देखने को मिल रहा होगा इधर उधर, जो कि अच्छी बात है। बाकी मिसलेनियस में आपको यहाँ पे मिलता है हाइड डेवलपर का ऑप्शन, हाइड ऐप लिस्ट का, ignore window secure flag, multi window और साइड बार वगैरह। स्पूफ के अंदर यहाँ पे इंपोर्ट की बॉक्स का ऑप्शन दिया गया है ताकि आपके पास वर्किंग की बॉक्स है तो आप सेफ्टी नेट को पास कर पाओ बिना रोम को रूट किए हुए। जी हाँ, रूट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको एक वर्किंग की बॉक्स लेना है, इंपोर्ट कर लेना, आपका काम बन जाएगा। बट अभी मेरे पास जो है वो वर्किंग नहीं है, मैं एग्जांपल के लिए ले रखा हूँ। और यहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो कि वर्किंग है। लेकिन अभी बाय डिफ़ॉल्ट अगर बात करें इसके फिक्सिंग की तो अभी बाय डिफ़ॉल्ट ये फिक्स ओनली ऑन एक ही चीज़ है। बाकी आपको वर्किंग की बॉक्स वगैरह लेके इंपोर्ट कर लेना है, उसके बाद आपका ये काम बन जाएगा। अदरवाइज आप इसे रूट करके जो मैंने पैच दिया है फिक्स करने का उसे फॉलो करते हुए आप मैनुअली फिक्स कर पाओगे, तो उसके लिए आपको रूट करना पड़ेगा। बट यहाँ पे जो एडवांटेज आपको मिलता है ये बिना रूट का रहता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
बाकी आपको देखने को मिल जाता है गेम स्पेस वगैरह, जो कि आप यहाँ से अपने एप्लीकेशन वगैरह को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देखो जेस्चर्स का जो यहाँ पे लुक है वो थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिल रहा होगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, थोड़ा यूनिक सा बनाया गया है। वॉल्यूम के अंदर भी देखोगे तो इस तरीके से आपको डॉट डॉट रॉकर्स देखने को मिलते हैं। जैसे आप स्लाइड करोगे हर एक डॉट पे आपको हैप्टिक फील होता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन फील देता है। ये चीज़ थोड़ा यूनिक सा लगा मुझे। बाकी यहाँ पे आपको बटन के अंदर देखने को मिलता है पावर मेनू के ऑप्शन, एडवांस रीस्टार्ट वगैरह का, यहाँ पे रोटेशंस वगैरह, पार्सल स्क्रीनशॉट वगैरह आपको मिल जाता है, नेविगेशन मोड वगैरह आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे शो IME button या फिर आप इसे बदल सकते हो। यहाँ पे आपको बाकी बेसिक से ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इनेबल टास्क बार और सर्कल टू सर्च भी दिया गया है, जो कि आप यूज कर पाओगे। फाइल ट्रांसफर का सिलेक्शन आप यहाँ पे कर सकते हो। बाकी जेस्चर्स के अंदर वन हैंडेड चेक और बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप अपने नीड के हिसाब से इन्हें ऑन करो, ऑफ करो या फिर मत करो, मर्जी आपकी है। बाकी यहाँ पे आपको गेम बार भी देखने को मिलता है, जो कि लेटेस्ट वाला है, जो कि आपको हेल्प करेगा गेमिंग के टाइम में सारी चीज़ें चेक करने से रिलेटेड। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग रहता है। साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डिवाइस इनक्रिप्टेड, तो सेफ्टी से रिलेटेड चीज़ें दी गई है। इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अनदर बात करें डिस्प्ले की, तो ऑटो ब्राइटनेस हमारा सही काम करता है। बाकी यहाँ पे वेदर की सेटिंग है, लॉक स्क्रीन में प्राइवेसी का है, रिफर इफेक्ट्स है, एज लाइट है। यहाँ पे विजेट्स वगैरह भी आप ऑन कर सकते हो, जहाँ पे शॉर्टकट्स आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर पाओगे, जो कि काफ़ी कुछ दिए गए लेकिन थोड़े से डिफरेंट लुक में है। उसके बाद विजुलाइजर आपको यहाँ पे मिल जाता है, जहाँ पे सारे सेटिंग दिए गए हैं, यानी कस्टमाइजेशन काफ़ी ज़्यादा है, बट इधर उधर जो घुमा घुमा के रखा गया है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे देखना पड़ता है अलग अलग, तो फील होता है कस्टमाइजेशन कम है, बट एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा है। उसके बाद यहाँ पे पावर मेनू का आपको ऑप्शन मिल जाता है, शॉर्टकट्स वगैरह है, ऑलवेज ऑन कर सकते हो। यहाँ पे AOD के ऑप्शन वगैरह है, वेक फॉर नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। डार्क मोड से रिलेटेड आपको यहाँ पे प्योर ब्लैक का भी ऑप्शन मिल जाता है। साथ साथ लाइव डिस्प्ले का है, यहाँ पे कलर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसका प्रीव्यू काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और यहाँ पे देखो कलर के अंदर आपको बदलाव दिखाई दे रहा होगा अच्छे तरीके से, तो वर्किंग रहता है। बाकी आप रिफ्रेश रेट अडेप्टिव या फिर जो चाहो रख सकते हो। और देखो लुक कैसा दिया गया है, काफ़ी सही है। इसके बाद आपको स्टेटस बार देखने को मिलता है कि पुल डाउन, नेटवर्क ट्रैफिक वगैरह, डेटा इंडक्टर वगैरह, क्लॉक और बैटरी से रिलेटेड ऑप्शन आपको मिलते हैं, जो कि आप यहाँ पे सेट कर पाओगे। तो यहाँ पे भी काफ़ी कुछ दिया गया है। बाकी यहाँ पे सैचुरेशन का ऑप्शन है, HBM का ऑप्शन दिया गया है, पर ऐप रिफ्रेश रेट भी आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, जो कि अच्छा लगा मुझे। बाकी ये कॉमन सा मोड्स का फीचर साउंड के अंदर आते हैं, तो यहाँ पे डॉल्बी दिया गया है, जो कि प्रॉपर काम करता है, नो इशूज। बैटरी के अंदर आपको यूजेज मिलता है और ये परफॉर्मेंस मोड मिलता है, यानी सिंगल क्लिक पे आप परफॉर्मेंस मोड ऑन कर सकते हो या फिर सिंपल यहाँ पे Powertool का यूज करते हुए अपने हिसाब से यहाँ पे चेंजिंग कर सकते हो। एक्स्ट्रा नॉलेज है तो यहाँ पे इन्हें ऑप्टिमाइज भी कर सकते हो फ्रीक्वेंसी वगैरह को और बेटर रिजल्ट निकाल पाओगे। बट इन सभी के अलावा एक चीज़ की कमी मुझे लगी है, वो है यहाँ पे पर ऐप प्रोफाइल का, ये वर्किंग नहीं है। ये क्लिक करते ही बैक कर देता है और फिर ये रिस्पॉन्स नहीं देता, तो ये बग ही है, बट इसे आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि ये आपका प्रॉपर सही तरीके से काम करता है और इसका बेनिफिट मिलता है, बट उतना ज़्यादा नहीं क्योंकि मैंने चेक किया है, लेकिन इसका बेनिफिट आपको पूरा का पूरा मिल जाता है। तो ये Powertool इसकी कमी को गायब कर देगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसका होना और ना होना, बस है और काम नहीं करा है तो ऐसा फील होगा भाई दिया गया तो बग ही है।
तो इसे आप इग्नोर कर सकते हो, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर आप क्या सोचते हो इसके बारे में। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन के अंदर वही कूल डाउन वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है। ऐप्स के अंदर आपको यहाँ पे क्लोन का, ऐप्स लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आप यूज कर पाओगे। और ये हमारा वॉलपेपर स्टाइल जो कि बेसिक हर एक AOSP में रहता है, तो ये चीज़ यहाँ पे आपको मिलती है जो कि आप यूज कर पाओगे। और लॉक स्क्रीन का कस्टमाइजेशन तो मैंने अभी जस्ट आपको शो कर ही दिए हैं। तो टोटल यही सारे कस्टमाइजेशन यहाँ पे निकल के आते हैं जो कि पर्सनली मुझे तो अच्छे लगे, काफ़ी सही कस्टमाइजेशन है। और ये कस्टमाइजेशन है आपको इसके लॉन्चर का देखने को आपको मिल जाता है जो कि आप अपने हिसाब से इसे मॉडिफाइड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे दी गई है। कैमरा भी यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आपको जो सिस्टम डिफ़ॉल्ट वाला मिल जाता है, जिसे आप पोको कैमरा कह लो या लाइका कैमरा कह लो, जो कि हमारा प्रॉपर वर्किंग रहता है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। और यहाँ पे BCR दिया गया है तो कॉल रिकॉर्डिंग से रिलेटेड भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अब रही बात परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है, तो उसके ऊपर नजर डालते हैं। ये हमारा सिस्टम डिफॉल्ट ऐप जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइटर है, क्योंकि सिर्फ प्ले स्टोर और बाकी छोटे मोटे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बाकी आप अपने नेट के हिसाब से डाल लेना, तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बूट और लॉक का स्पूफ यहाँ पे नहीं है, तो आप सेफ्टी नेट वाला मेथड फॉलो करोगे तो ये पास हो जाएगा, don't worry. By default एक ही पास रहता है, बट आप की बॉक्स लेके इसे फिक्स कर सकते हो। चार्जिंग स्पीड यहाँ पे ठीक है, 19 मिनट में 39 गया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बैटरी ड्रॉप देखो डार्क मोड में किस तरीके से लुक दिखाई दे रहा है, काफ़ी अच्छा है। तो 59 के बाद मॉर्निंग में आता है 57, जहाँ पे फुल नाइट में 2% का बैटरी ड्रॉप है और 8 आवर्स 30 मिनट का यहाँ पे स्टैंड बाई टाइमिंग है। तो ये कहूँगा काफ़ी सही है स्टैंड बाई के मामले में। वहीं पे आप देखोगे ये नॉर्मल टेस्टिंग जहाँ पे थ्रोटल करता है। उसके बाद मैंने इसका परफॉर्मेंस मोड ऑन किया जो कि एक सिंगल बटन था, तो ज़्यादा कुछ इंप्रूवमेंट नहीं आया, हल्का सा इंप्रूवमेंट आया। लेकिन जैसे ही मैंने यहाँ पे इसका जो Powertool है उसका यूज़ किया और गेमिंग मोड पे डाला तो 3,99,000 मैक्स और मिनिमम आपको 3,42,000, जहाँ पे 88 का परसेंटेज, जो कि काफ़ी अच्छा मैं कहूँगा, क्योंकि अभी जितनी ज़्यादा गर्मी है ना भाई, हद से ज़्यादा बढ़ी हुई है, उसके बाद भी इतना अच्छा रिजल्ट दे रहा है, वो भी सही है। और ना ही मैंने कूलर यूज़ किया ना ही एसी यूज़ किया है, तो ये बिल्कुल ही सिंपल सा है, तो ये पसंद आया मुझे। बाकी कैमरा वगैरह हमारा काम करता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, तो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आएगा। फोटो स्टोरेज आपका अनलॉक मिल जाता है, L1 का सपोर्ट है, HDR Dolby vision वगैरह भी आपका काम करता है। और गेमिंग के अंदर ओनली ऑन यहाँ पे एक्सट्रीम प्लस का ही सेटिंग देखने को मुझे मिला है। यहाँ पे 90 FPS है, लेकिन 120 आपका अनलॉक नहीं रहता इस रोम के साइड से। तो टोटल यही सारी चीज़ें आपको मिलती है। अब रही बात इसे डालना कैसे है, तो आप अपने रिकवरी से FW डालो डिवाइस का और रोम को फ्लैश करो, फॉर्मेट एंड रिबूट कर लो, या फिर आप ADB side load का मेथड भी फॉलो करके इसे इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने पर्सनली ADB के मेथड से ही इसे डाला है, लास्ट में आपको वीडियो दे दूंगा, जो मेथड आप यूज करना चाहते हो कर लेना। ओके, तो thanks for watching, bye bye. Simple orange fox open करना है। सबसे पहले आपके डिवाइस का सपोर्टेड FW select करो और फ्लैश कर दो। उसे कंप्लीट होते ही सेम टू सेम रोम को सेलेक्ट करो, फ्लैश करो, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया है। और फ्लैशिंग में कोई भी एरर आता है तो रिबूट टू रिकवरी एक बार कर देना। ऐसे में मे बी सम टाइम आपका रिकवरी रिप्लेस हो सकता है, तो अगर रिप्लेस होता है तो आप चाहो तो दोबारा रिप्लेस वाले रिकवरी से फ्लैश कर सकते हो फाइलों को, या सिंपल जस्ट फॉर्मेट करना है, जैसा कि मेरा यहाँ पे रिप्लेस हुआ, फॉर्मेट मैंने किया, उसके बाद आप रिबूट कर दो, आपका फ़ोन बूट कर जाएगा। अगर आप दोबारा रिफ्लैश कर लेते हो तो ज़्यादा बेटर रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती, बट वन टाइम में भी सब कुछ चल जाता है, कोई प्रॉब्लम उसमें भी नहीं आती है। इसलिए मैंने दो तरीके से बता दिए। अगर आपको अच्छा नॉलेज है फ्लैशिंग का तो आपको ये सारी चीज़ें समझने और देखने की जरूरत ही नहीं, आप इजीली कर पाओगे। तो बस इसी तरीके से आपका OS flash हो जाएगा, बूट कर जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही सा था। वीडियो अच्छा लगा तो यार लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर देना, ताकि ऐसे रेगुलर वीडियो आपको मिलते रहे हर एक टाइम।